हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आप वीवो का फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हो और उसमें आपका यूट्यूब एप्लीकेशन काम नहीं कर रहा, तो मैं आपको बताऊंगा कि वीवो के फ़ोन में यूट्यूब ऐप की दिक्कत ठीक कैसे करते हैं। आइए जानते हैं। सबसे पहले आप अपने फ़ोन को एक बार बंद करें और दोबारा से चालू कर दीजिए और आपका जो यूट्यूब एप्लीकेशन है वो चलने लग जाएगा। अगर ये तरीका काम ना करे तो आप अपने फ़ोन में जो अपने फ़ोन का नेट है वो चेक करें। यहाँ पे ये चेक करिए कि नेट सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं, नेट चल रहा है कि नहीं। आप नेट चेक करने के लिए अपने फ़ोन में फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर वगैरह चला सकते हो या कोई भी ऐसा ऐप चला सकते हो जो कि इंटरनेट से चलता है। अगर इसके बाद भी आपका नेट ना चले तो सेटिंग्स में जाइए, यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है, आपको मिलेगा ऐप्स। ऐप्स वाले ऑप्शन पे आइए और आपको मिलेगा यहाँ पे सी ऑल ऐप्स, इस पे जाइए, आपको यहाँ मिलेगा लास्ट में यूट्यूब। सबसे लास्ट में आइए, आपको यूट्यूब यहाँ पे मिल जाएगा। यूट्यूब पे टच करिए और आपको मिलेगा यहाँ पे फोर्स स्टॉप, इस पे जाइए, ओके करिए। आपको मिलेगा स्टोरेज एंड कैशे, इस पे टच करो और क्लियर स्टोरेज कर दीजिए और डिलीट कर दीजिए। इसके बाद आपका यूट्यूब ज़रूर चल जाएगा। एक और चीज़ कर लीजिए, आप प्ले स्टोर में जाइए, अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में जाइए, आपको यहाँ सर्च करना है यूट्यूब। और अगर आपके फ़ोन में यूट्यूब अपडेट मांग रहा है तो यूट्यूब को अपडेट कर लीजिए। और आपके फ़ोन में यूट्यूब अपडेट करने के बाद आपका जो यूट्यूब एप्लीकेशन है आपके वीवो के फ़ोन में वो चलने लग जाएगा। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।